है हमारे हर्याना स्टेट के किसानों को उनके साथ ऐसे बिएव हो रहा है जैसे ये बड़े भारी अपराद्धी हो और इस देश के अंदर अपना हक मांगना एक जुल्म सा हो गया है और हम कहीं देश द्रो कर रहे हैं करने के कहीं बार तो हमारे को ऐसा मसूस होता है कि हम दू चापे मारी की दविश की जा रही है 25-25 बंदे आके और किस फोर्स से हैं कौन बंदे हैं कुछ नहीं पता ऐसे फ्लैक मार्च करते हैं जैसे दबाव की रहन निती अपनाई जा रही है जैसे कहीं इस देश में ऐसे लगता है कभी-कभी अंग्रेज्जों का राज है या मु दिया जाएंगे भाई हम अजाद भारत में बसते हैं हम इसलिए साथ तरीक से घर से हमको जाना पड़ा क्योंकि हमारे साथियों को उठाने कोसिस करी जा रही थी हमारे घर पे भी आठ तरीक की रात को दो बज़े 23-24 बंदे आते हैं किस कनून में लिखा है रात को दो बज पर इस वक्त मैं मौझूद हूँ यहां पर हर्याना के किसानों ने अलग टेंट लगाया हुआ हुआ हुदा हर्याना पुलिस रोक रही है हर्याना में प्रदर्शन करना तकरीबन नामुम्किन सा है इन किसानों के लिए इसलिए वह पंजाब आये हैं शंबू बॉडर पर यह पंजाब की किसानों का समर्थन कर रहे हैं हम हर्याना में क्या हालात हैं इन से ही जानते हैं क्या चल रहा है हर्याना में कभी एनसे की बात हो रही है कभी कहा जा रहा है कि आपी जमीन जो है वो जब्त कर ली जाएगी आपकी अकाउंट जो है वो फ्रीज कर लिए जाए जैसे कि आप लगबग मालुमी है हमारे हर्याना स्टेट के किसानों को उनके साथ ऐसे बिहेव हो रहा है जैसे ये बड़े भारी अपराद्धी हो और इस देश के अंदर अपना हक मांगना एक जुल्म सा हो गया है और हम कहीं देश द्रो कर रहे हैं जो हमारे उपर अन्यसे लगाई जा रही है वो तो देश द्रो ही लोगों के अपर लगाई आती है हमने पता हूंय संदोलनई के अंदर और कौंट सा देश कर दिया कौंट सी देश की परापटी को नक सान पहुंचा दे बही अपना हक मांग रहे हैं और वह हक मांग रहे हैं जzing सरकार property को नकसान पहुंचा दे वह अपना हक मांग रहे हैं और वह वह हक मांग रहे हैं जो देश की सरकार ने हम से 2014 में अपने election मैनिफेस्टों में वादे करके बुल ला था कि हमाम को यह कहें वही लगाई जाएगी तो बड़ी शर्मनाक बात है और इसके लिए शब्द नहीं है कि अगर ऐसे ट्रीट जैसे देश के किसान को अनदातों को किया रहा है अगर ऐसा भीहेव देश के अपरादियों के उपर किया जाता और अगर ऐसी बैरिकेटिंग जैसी पंजाब हर्याना के बार्डर के ऊपर है एसी बैरिकेटिंग हिंदुस्तान पाकिस्तान के बार के ऊपर की जाती है तो वहां से शाहिद अथकबादी इस देश केंदर ना आते हर्याना में तकरीबन 10 साल होगे खटफ सरकार है इस भाइ फिर से वह सरकार बनाने की तैयारी कर रहे हैं क्या लगता है ऐसे खालातों में खटफ साथ रिपीट कर पएगे अब फिर से देखो ये मेरा विशा नहीं है वो रिपीट करते हैं वो जंता का मेंडेट है वो जंता किसको चुणेंगी वो जंता चुणेंगी हम ये चाहते हैं कि हम किसान हैं अगर देश का किसान और स्टेट का किसान खुशाल रहेगा तभी ये खुशाल रहेंगे वरना खुशाल ये भी नहीं रहेंगे आपको पंजाब आना पढ़ रहा है पंजाब की किस्तानों का समर्थन करने के लिए कहीं बार तो हमारे को ऐसा मसूस होता है कि हम दूसरे देश में आकर बैठे हैं हमारे को अपने घर जाना मुश्कुल हो रहा है 20 दिनों से घर चोड़े बैठे हैं यहां नहीं इस देश में ऐसे लगता है कभी कभी अंग्रेज्जों का राज है या मुगलों का राज है नदर शाही पर राज इस देश के अंदर प्रीस दिन से आप यहां पे है कितनी बार पुलिस घर पे आई चार-पांच बारी पॉर्स गाउं में आली और नोटिस दो बारी कि अगर आप अंदोलन का हिस्सा बनते हो तो आपकी प्रॉपर्टी कर दी जाएगी आपके बैंके खाते फ्रीज कर दिया जाएंगे आपके बच्चों के पासपोर्ट रद कर दिया जाएंगे भाई हम अजाद भारत में बसते हैं और सब्धानिक हाग का है हमारा प्रोटे पूछने जाते हैं ऐसे दविश करते हैं बताओ भी किसने अनॉंसमेंट कर दी अनॉंसमेंट करना भी गुना हो गया कमाल की बात तो यह देखो आप बड़ी शर्मनाग बात है देश की लंगा लोगों ने को मेंड़ेट दिया कि आप सरकार चला हो इसका मतलब यह थोड़ ही क pigment कले करिशी कानुन वह भड़ा भी फैं multip da अने को गल्त फैंसले ले लिए एसे यह दो लगता है कि सरकार ही गल्त है इसकी मनशाही कलत यह देश गल्द लोगों के हाथ में तलाएं हमारे हमारे को यह भी लगता है कि जो सिद्धा टार्गेट हमारे उपर पुर्ष के प्रसासन द्वारा किया गया है वह हमारे देश के किसान नहीं हो सकते क्योंकि किसान और जुवान एक ही घर के बेटे हैं एक भाई दूसरे को पर ऐसे टार्गेट करके नहीं मार सकता हमारे को यह लगता है इन्होंने अपने कोई खाखी निकर वाले शायद इसके अंदर डाल रखे हैं और एसस जो देश का किसी टैम में इसको आंत्कवादी संक्ठन घोसित किया था कि सैद उस संक्ठन के आदमी होंगे जो अपने हम पंजाब वाली साइड आई हैं हर्याना की किसान और जतने किसानों से मैंने बात की उनके घर में नोटिस पहुंचे हैं यह भी किसान कई दिनों से पंजाब में हर्याना वापिस आना चाहते हैं हर्याना में कैसे एंट्री होगी इनके घर में इनकी पोतरी हुई है इनके ब तो मुझे लगता है कि यहां पर बैठी जो किसान उनके लिए बना ही नहीं अगर डर्श अब आप इस्तमाल कर दोगे तो आप वो कहेंगे कि नई हम डरते नहीं हैं हम डटे हुए हैं क्या कहना चाहेंगे हम इसलिए साथ तरीक से घर से हमको जाना पड़ा क्योंकि हमारे साथियों को उठाने कोसिस करी जा रही थी हमारे घर पे भी आठ तरीक की रात को दो बजे 23-24 बंदे आते हैं किस कनून में लिखा है रात को दो बजे एक अंदोलनकारी के घर पे छापा मारना और भी बहुत गेट के उपर डंडे मारने लात से पीटना और घर वाले भी डर गए थे उन्होंने पूछा भी कि अंकल हम कैसे मालने की रात को पुलिस आई है कि गुंडे आई हैं यह तो क मेरे पोती होती है तो फिर इनोंने वहाँ पे शिटी में भी जो होस्पिटल था वहाँ पर भी जीपशी लगागी रख ही है उसके बाद कल फीर मेरे घर पे एक बस यह जो प्रेटी वाली बर्दी वाली थी एक लेड़ी पुल्स थी दो सदर ठाने की काडियां थी सदर ठा कर रहे हैं क्यों मतलब आंदोलन तो आपको देखा आप शांत होकर यहां पर बैठे हो कोई हथ्यार लेकर आप नहीं आयो तो फिर शांत मैं आंदोलन पर खटर सरकार ऐसे क्यों ले रही है अब संजाएं जरा कि यहां पर आकर जो मैंने लोगों से सुना जो आरोब आप खटर सरकार पर लगा रहे हैं वह बेहत गंबीर है जो आपको सुन रहा होगा वह भी हैरान हो रहा होगा असलमाना जो खटर रहा है यह सीएम का चेरा वैसे ही बनाया हुआ रबड की मोहर है इसकी चल्दी है नहीं जो सेंटर से इसके तो ब्यानवी से लिख कर आते हैं यह सीएम मेरे को तो लगता नहीं कोई सीएम के कावली इसने आज तक हर्याने में कोई अपने दंपे कोई स्ट कल को हमारे घर देख लिए उन्होंने हमारे घरो में डगना करना शुरू करतें दो मीहिन बाद हमारे घरो में ठ्काटियाँ देख लेने धीक दो महीने बाद हमारे गरों पे तो आपके घर में पोत्री भी हुई और बेटी ने जनम डिया है तो आप अभी देखने नहीं गए बिल्कुल जाने ही नहीं देती पुल्स हम घर गए हमके पकड़ लिया जाएगा फिर हमारा अंदोलन में आना बिल्कुल मुम्किन नहीं है अब तो बाद में जितने पच्चे होंगे देख लेंगे पर अंदोलन में आ रहे हैं हमारा मन करता है अंदोलन में रहने को इतनी में अगर आज हम गिर्फतार हो जाएं तो फिर सारा बेकार हो जाएगा हम अपनी गिर्फतारी ना होने के कारण घर नहीं जा पाते हैं हर्याना में अगर entry की कोशिश करेंगे तो अर्याना पुलिस इनके घर आया। नोटीस है बलकार सिंग जी के घर में आया है। यह किसान लीडर नहीं है यह आम किसान है। यह साद बोलते नहीं है। मतलब यह सीख रहे हैं किस तरह से बोलना है, मीडिया के कैमरों के आगे, तो क्या आप कहना चाहेंगे? मैडम मैं तो यही कहना चाहता हूँ कि सरकार ने जो अपने बादे किये थे हमसे, वो पूरा करे हमें क्या लोड़ा सटक पे बैठने की? नोटिस के आया आपको? नोटिस आया मैडम कि आपकी जो प्रोपटी है उसको जब्त किया जाएगा, जो बैंक खाते हैं उनको ब्लॉक किया जाएगा घर कैसे चलेगा, मतलब अंदोलन आप कर रहे हैं और भी कोई केस है, आपके और कोई गुनाह किया है, और कोई अपराद किया है? जी नहीं, सिर्फ अंदोलन के कारण कि आप अंदोलन का हिस्सा बनते हो, मैं डिश्टी कैथल से हूँ, बी के उस हीदबक सिंग से, इसलिए कि आप अंदोलन का हिस्सा बन रहे हो, इसलिए नोटिस लगाया जा रहा है तो घरवालों को चिंता तो होड़ी होगी, फोन आपके लगनी रहे होगे, यहाँ पे नेटवक ही नहीं आ रहा है, ना हर्याना में, कुछ जिलो में नेटवर्क है, ना पंजाब में, जहां पर आप प्रोटेस्ट कर रहे हैं, नेटवक तो आई नहीं रहे है, तो फिर क्य तकरीवन 14-15 मेहने चला था उसके अंदर मैं सिर्फ only 23 दिन घर पे आया था पूरे टाइम मैंने सिंगू बॉर्डर पर ही रहा हूं इसलिए सरकार को पता है कि यह करांतिकारी लोग हैं हमको दबाना चाहते हैं लेकिन हम नहीं दबेंगे किसी भी हालत में नहीं दबेंगे हर्याना कब जा रहे हुआ हर्याना तब तक यह अंदोलन चल रहा है कैसे घर जाएंगे घर जाएंगे तो पकड़ लेंगे तो अंदोलन में अगर ऐसे पकड़ते रहे तो फिर हम अंदोलन को कैसे जीतेंगे तो हर्याना में इस तरह से आप प्रोटेस्ट नहीं कर सकते बैठें जी नहीं वो घर नहीं रहने देते प्रोटेस्ट कैसे करने देंगे हमारे जो खेतों के कच्चे रास्ते हैं वो भी सील कर रखे हैं कि कोई गाउं में ना आए गाउं से बार ना निकले और जो गाउं के सरपच है उनको भी बार बार चेता रहे हैं कि आप बताओ कितने लोग आपके गाहों से गए है और अगर गए है तो उनकी लिस्ट देब हमको तो बिल्कुर काफी हैरानी हो रही है ये जो बाते कह रहे हैं कि हरियाना में जिस तरह का महौल बना हुआ है कि जो भी किसान पंजाब की किसानों का समर्तन करना चाहता है उनको सपोर्ट करना चाहता है जो किसान MSP की मांग कर रहा है जो किसान मोधी सरकार से अपनी मांगे मन पूरी नहीं हो जाती शंबू बॉर्डर से लगातार पूरी तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं यहाँ पूरी तस्वीर हम पूरी तस्वीर हम रहे हैं